हेलो दोस्तों, मैं हूं ज्योत्सना चौहान। मेरे यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत है। आज मैं आपके साथ अपना केक का रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। ये ये सामान लगेगा, देखिए ये ये चीज़ लगेगा। ये मैदा है और जो भी मेजरमेंट बनाओ वो सेम रहेगा। चीनी को हमने इतना ही, जितना मैदा लिया है उतना ही चीनी को भी ले करके इसमें दो इलायची, छोटी इलायची के साथ हमने पीस लिया है। और मैं इसमें मिल्क डाल रही हूँ। मिल्क भी उतना ही है जितना कि मेरा मैदा है और चीनी है। ये रिफाइन है, रिफाइन मैं पौना कप ली हूँ, मैदे और दूध से कम ली हूँ। और ये कुछ नट्स है, आपको जो पसंद है वो नट्स आप डाल सकते हैं। ये ऊपर से मैं सजाने के लिए रखी हूँ और ये अंदर में डालूँगी। देखिए अब मैं क्या कर रही हूँ,
पॉज नहीं की।
दूध और रिफाइन और चीनी तीनों को मैं मिला ली एक साथ। अब मुझे इसमें मैदा डालना है, थोड़ा थोड़ा करके मैदा डालना है। और अब मैं मैदे को छान करके डाल रही हूँ। ये मैदा है, पहले मैं इसमें डाल दे रही हूँ, फिर अब इसको छानना है। इसमें इसी वक्त मैं थोड़ा सा एक पिंच नमक दे रही हूँ मिठास को बैलेंस करने के लिए। अब इसको मैं धीरे धीरे इसमें डालूंगी, इसमें धीरे धीरे जाएगा और मैं इसको मिक्स करती रहूँगी। फिर इसी तरह से सारे मैदे को मैं इस, इस बाउल में कर लूँगी, छान लूँगी। अब ये छन गया। अब इसको मैं अच्छी तरह से मिक्स करूँगी। इसमें मैं थोड़ा सा गुड़ भी डाल रही हूँ टेस्ट के लिए। मैं इसमें थोड़ा सा गुड़ भी दे रही हूँ, लगभग एक चम्मच के अनुसार इतना गुड़ डाल रही हूँ। अब मैं इसको अच्छे से फेंटना है जब तक कि इसमें खमीर जैसा नहीं लगे, बुलबुले नहीं आने लगे। जब तक इसमें बबल्स आ जाएंगे तब इसका फेंटना कंप्लीट हो जाएगा लगभग। अब इसमें बबल्स आने लगे हैं, इसका मतलब हुआ कि ये फेंटा जा चुका है अच्छी तरह से। ये एक बाउल में हमने नट्स लिया है, थोड़ा किशमिश है, काजू है और बादाम है, तो इसको मैं डाल दे रही हूँ अभी इतना, और इतना मैं डालूँगी बाद में। और ये वेनिला एसेंस है, इससे केक की खुशबू काफ़ी अच्छी आती है, तो इसका मैं एक स्पून डालूँगी वेनिला एसेंस को केक के अंदर। इससे कलर भी आ जाता है, इसका ब्राउनी थोड़ा कलर होता है और इसका खुशबू भी आता है बहुत अच्छे से।
अब मैं, ये है हमारा ये केक बनाने का टीन है। केक केक का जो इंस्ट्रूमेंट है सोचिए, ये है, इसी में मैं केक बनाऊंगी, मोल्ड, इसी के अंदर में मैं इस आ, घोल को डालूंगी। तो मैं अब गैस के पास चलती हूँ, फिर वहाँ दिखाती हूँ। अब मैं इसमें इनो डाल रही हूँ। इनो को सबसे लास्ट में डालना है, तो इसलिए अब मैं इनो डाल रही हूँ। इनो डाल के थोड़ा सा चलाना है और ये इनो तब करना है जब आपका कुकर, मैं कुकर में बनाने जा रही हूँ, तो इनो को तब डालना है जब आप कुकर आपका गर्म हो चुका है और आपका जो ये मिश्रण है वो रेडी हो चुका है, तब आप इसमें डालिए। मेरा केक केक टिन भी देखिए रेडी हो चुका है। ग्रीस करके हमने थोड़ा सा मैदा इसमें डाल दिया था ताकि आ, ये चिपके नहीं केक उसमें। अब मैं थोड़ा सा इधर नट्स को डाल रही हूँ और इस घोल को मैं इसमें डाल दे रही हूँ, सारे घोल को मैं डाल दे रही हूँ। इस मिश्रण को, केक का जो भी जितना मिश्रण है मैं सबको इसमें डाल रही हूँ। आप इसी इसी तरह से केक का बना करके आप ओटीजी में भी बना सकते हैं और आप कुकर में, जिनके पास में ओटीजी नहीं है, माइक्रोवेव नहीं है, वो इसमें आराम से बना सकते हैं अपना केक। तो अब मेरा ये कुकर गर्म हो गया है। अब मैं दिखाती हूँ किस तरह से इस कुकर को करना है रेडी। इसमें एक बड़ा बाउल नमक लेकर के बिछा दी ताकि वो अपने गर्मी को बैलेंस किए रहे। और अब चूँकि ये बहुत गर्म हो चुका है तो इसको बहुत आराम से मुझे डालना है इसके अंदर। अपने हाथ को बचाते हुए इस केक टिन को अंदर डाल दूंगी, ठीक है। अब इसको मैं बंद कर रही हूँ। इसका रबर और सीटी दोनों निकाल लेना है। इसको बंद करके मैं <coughs> टोटल 50 से 55 मिनट लग जाएगा गैस पे। 10 मिनट में इस तेज आग फुल फ्लेम पे डाली हूँ और इसको सेकूंगी एकदम आ, पूरा फ्लेम है इसके ऊपर, हाई फ्लेम पे है, 10 मिनट हाई फ्लेम पे। उसके बाद मैं इसको लो टू मीडियम पे रखूँगी। आप एकदम, अगर आपका गैस ज़्यादा फ्लेम आता है तो उसको आप स्लो पे भी कर सकते हैं, एकदम स्लो पे। और फिर आपको ये 40 मिनट बाद एक बार आप खोल कर देख लीजिए और ऊपर जो भी डेकोरेशन करना है वो किया जाएगा। तो मैं अब आपसे 40 मिनट बाद मिलती हूँ और दिखाती हूँ कि कैसे डेकोरेट करूँ। ये केक बन करके रेडी हो गया, कुकर का केक बंद करके देखिए एकदम रेडी है। अभी इसका ये जो टीन है वो गर्म ही है, केक टीन जो है वो गर्म ही है। तो अभी जस्ट मैं निकाली हूँ कुकर के अंदर से। अब मैं इसको बाहर निकाल करके दिखाती हूँ। <clears throat> बिल्कुल जिसके घर में वाह, कितना अच्छा बना है ये केक। अब इसको मैं दिखाती हूँ इधर से। देखिए बहुत अच्छा बना है। ये कुकर का है, कितना फ्लफी फ्लफी है ना, फ्लफी। देखिए, तो जिसके घर में माइक्रोवेव या ग्रिल नहीं है तो दिक्कत की बात नहीं है, आप कुकर में मेरे इस मेथड से केक बना सकते हो, जब चाहो बना सकते हो। ये देखो कितना हेल्दी केक है, इसमें गुड़ भी है और काफ़ी टेस्टी बना है। देख करके तो काफ़ी टेस्टी लग रहा है। देखो कितना स्पंजी बना है केक, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, बहुत सॉफ्ट बना है। और अब आप कुकर में भी बना के खाइए। और न्यू ईयर आ रहा है, पिकनिक पे ले जाइए, खाइए और खिलाइए। और इसी तरह की रेसिपी देखने के लिए आप मेरे चैनल को प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए।